टूटा हुआ डस्टबिन का ढक्कन, टूटा हुआ रैकेट और टूटी हुई आटा वाली छलनी पड़ी है तो इनको आप फेंके मत। फेंकने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखें, इनसे हम थ्री जुगाड़ करेंगे, वो भी गार्डन में देखना। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। कल की वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा था उसका राइट आंसर येलो और ब्राउन था। सबसे पहले जिसने राइट आंसर दिया है ये है विद्या जी, इनका ये है कमेंट। और नेक्स्ट में जिन्होंने दिया है वो है आशिया खातून जी ने, फिर सबनूर अली ने, उसके बाद शशि शर्मा जी ने राइट दिया है, कुकिंग विद पुष्पा जी ने सही दिया है, निशा वर्मा जी ने भी सही आंसर बताया है और आशा अग्रवाल जी हो गए और श्वेता बिंदल जी हो गए और नरेंद्र कौर जी ने राइट आंसर दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, टूटे हुए डस्टबिन के ढक्कन का हम यूज करेंगे। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, अगर आपके पास गार्डन है तो भी कर सकते हैं, नहीं है तो भी कर सकते हैं। मैं बताऊंगी करना क्या है। आपको डस्टबिन के ढक्कन में चार छेद करने हैं। देखिए चारों तरफ किनारे किनारे पे छेद करना है और आपको मजबूत सी रस्सियाँ लेनी है। चार रस्सियाँ आपको बराबर बराबर लेनी है और ऐसे छेद से निकाल के पीछे की साइड नोट मारना है, यानी अच्छे से गांठें लगानी है। गांठें लगाने के बाद ये आपका मजबूत सा हैंगिंग कुछ बनेगा। देखिए इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे। ऐसे गांठें लगाने के बाद देखिए चारों मैं ऊपर की साइड से बांध दूंगी। देखिए ऐसे दो मैंने पिरो लिए हैं और दो को मैं और रस्सी ऐसे पिरो लूँगी। तो ये जो डस्टबिन है इनको आप फेंके मत, पहले आप ये वाली वीडियो देखें, इसमें आपको कबाड़ दिखेगा लेकिन कबाड़ का जुगाड़ ही दिखेगा। तो ऐसे मैंने तीन रस्सियाँ पिरो ली हैं, एक वाली और पिरो लूँगी और देखिए ये हमारा ऐसे हैंगिंग के लिए जुगाड़ बनेगा। इसका इस्तेमाल हम किस चीज़ में करेंगे वो भी बताऊंगी। देखिए इसके ऊपर चाहे तो आप कोई प्लांटर भी रख सकते हैं, जैसे कोई वाइन वाली बेल हो ऐसे प्लांटर में लगी हो तो उसको भी आप ऐसे यूज कर सकते हैं। तो देखिए ऐसा हमारा बन के हो गया है तैयार। तो ये वाला जो डस्टबिन का ढक्कन है या आपके पास कोई और जैसे कोई भी बाल्टी का ढक्कन है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने ऊपर एक वायर है उसके ऊपर मैंने ये हैंग कर दिया है। अब देखिए मैं यहाँ पे दलिया डाल दूंगी और कुछ खाना डाल दूंगी। तो इसका इस्तेमाल हम बर्ड्स फीडर के रूप में कर सकते हैं, पक्षियों को इसके ऊपर दाना वगैरह डाल के खिला सकते हैं। देखिए ये जो काम है ये बड़ा ही पुण्य का काम है, तो कोई भी बंदा इस काम को कर सकते हैं, कोई भी ढक्कन ले सकते हैं। मेरे पास डस्टबिन का ढक्कन था, इसका यूज किया। देखिए पौधे देखकर गार्डन में तो पक्षी आते ही हैं और दाना पानी देखकर भी गार्डन में पक्षी आते हैं। ये मेरे गार्डन का ही बर्ड फ्रेंड है फ्रेंड्स, ये मोटी का बच्चा है। तो मैंने देखिए बर्ड्स के लिए मैंने ये खाने का प्रबंध करा है और यहाँ पे पानी का। देखिए हमारे यहाँ पे छः दिन हो गए बारिश आई ही नहीं और बिल्कुल ही पौधे ऐसे सूखने से शुरू हो गए हैं। तो ये जुगाड़ आप भी करें। नेक्स्ट जो DIY हम करेंगे या जुगाड़ बोल सकते हैं आप, ये हमारे रैकेट का जो ये बल्ला है, देखिए ये रैकेट है, इसका जो जाली है वो टूट गई है। और ये वाला जो प्लांट है ये है अपना अपराजिता का प्लांट। तो अपराजिता का जो प्लांट है वो वाइन वाला भी बना सकते हैं आप, बुशी भी बना सकते हैं, यानी छार की तरह भी बना सकते हैं।
इसमें देखो कितने सारे फ्लावर आए हुए हैं। देखिए अपराजिता के बारे में मैं आपको बता दूं, ये जो प्लांट है नर्सरी में आपको चालीस पचास रुपए का छोटा प्लांट मिलता है और अगर आपको बीज मिल जाए तो आप इसको बीज से अभी उगा सकते हैं। बीज से आसानी से निकल जाता है, एक महीने के अंदर आपका बीज ग्रो होएगा, छोटा सा पौधा बन जाता है। तो ये घर में शुभ भी माना जाता है और ये प्यारा भी लगता है। इसमें ब्लू कलर के फ्लावर आते हैं और ये जो अपराजिता का प्लांट है इसको शंख पुष्पी फ्लावर वाला प्लांट भी बोलते हैं। इसके बहुत सारे नाम होते हैं, इसमें अलग अलग कलर में आते हैं। तो देखिए कल का वीडियो में मैं दिखाया आपको बहुत सारे फ्लावर खिले थे और ये मॉर्निंग का आज का वीडियो है। तो देखिए कितने सारे इसमें छोटे छोटे बर्ड्स भी आए हैं और फ्लावर जो खिले थे वो मुरझा गए हैं। तो ये वाइन वाला जो प्लांट है ये बढ़ता ही जा रहा है और ऊपर की तरफ इसकी जो वाइन है नीचे की साइड अब लटकनी शुरू हो जाएंगी। तो इसके लिए हम जुगाड़ करेंगे। देखिए ऐसे वाइन वाले जो प्लांट होते हैं उनको अगर आप ऊपर की साइड हैंग करेंगे या कोई सहारा दे देंगे तो वो अच्छे से बढ़ेंगे। तो ये वाला जो है एक दूसरे से चिपका हुआ इसकी जो वाइन है वो देखिए लिपटी हुई है, तो इनको हम सीधा करेंगे। ये जो मेरा गमला है इसके अंदर दो प्लांट है। देखिए फ्रेंड्स, वाइन वाले प्लांट के लिए आप बहुत ही अच्छा जुगाड़ कर सकते हैं, वो भी रैकेट से। तो टूटा हुआ रैकेट पड़ा था, एक बार मैंने इसका अलग से इस्तेमाल किया था ये रैकेट का, तो वो मैंने प्लास्टिक बोतल के साथ हैंगिंग प्लांटर बनाए थे। तो देखिए हैंगिंग प्लांटर तो मेरे जो कुंदा है मेरे पास एक डब्बे का बाल्टी का, उसमें हैंग हुए हैं जो मैंने छतरी प्लांटर बनाए थे प्लास्टिक बोतल के, काफ़ी महीनों पहले बनाए थे। उनमें मैंने जेड प्लांट लगाया था और अभी अच्छे से चल रहे हैं। तो देखिए मैं क्या कर रही हूँ, गमले में मैंने छेद कर लिया है, थोड़ा सा मिट्टी हटा दी है और इस रैकेट को हम यहाँ पे अच्छे से गाड़ देंगे। तो गाड़ने के बाद देखिए ये अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। साथ में आप कोई भी पत्थर वगैरह कुछ भी इसमें डाल सकते हैं जिससे ये मजबूती से सेट हो जाए। तो मैं ये दिए ही डाल रही हूँ, दिए दोनों साइड एक एक दिया लगा दूंगी ताकि ये हिले ना और ये आंधी हवा से हटे ना। तो ऐसे सेट करके आप गमले में अच्छे से मिट्टी हटा के नीचे तक सेट करें। उसके बाद आप इसके ऊपर मिट्टी डाल दें अच्छे से, ये हिलेगा नहीं। और उसके बाद ये जो वाइन वाला प्लांट है, आपके पास कोई भी प्लांट हो, अगर अपराजिता नहीं है तो आप मनी प्लांट को भी ऐसे जुगाड़ से ऐसे चढ़ा सकते हैं। ये देखने में सुंदर भी लगता है और ये देखिए कितना प्यारा लगेगा। इसको ऐसे लपेट के चारों तरफ हम, हम ये जुगाड़ कर सकते हैं। तो ऐसे आपके पास कोई भी अगर डंडा है उसके ऊपर भी कोई भी आपके पास तार है उसका भी जुगाड़ कर सकते हैं। तो मैंने पहले अपराजिता के लिए दो गमलों में लगी थी अपराजिता, उनके लिए भी मैंने ऐसा जुगाड़ किया था। तब मैंने दो डंडों में एक साइकिल का रिम पड़ा था, यानी एक वायर सा था साइकिल का राउंड शेप में, उसको डंडों पे बांध के वो जुगाड़ किया था। मैं आपको दिखाऊंगी वो और भी प्यारा लगता है इससे भी। तो ये जो रैकेट का इस्तेमाल आप ऐसे कर सकते हैं वो आपको मैं आगे दिखाने वाली हूँ मैंने कैसे किया हुआ है। और उस पर तो दो वाइन चढ़ी हुई है मेरी, एक तो अपराजिता की है और एक दूसरा जो है वो हमारा मॉर्निंग ग्लोरी की वाइन अभी देखिए ये जुगाड़ आप कर सकते हैं अगर आपके पास टूटा हुआ रैकेट पड़ा है तो। कोई भी प्लांट ले सकते हैं जो वाइन वाला हो, उसको ऐसे जुगाड़ से सेट कर सकते हैं। अब इसमें फ्लावर आएंगे बहुत सारे, ऐसे राउंड राउंड ये गोल गोल चढ़ती रहेगी और फ्लावर आएंगे तो बहुत ही प्यारी लगेगी। देखिए इसमें छोटे छोटे ऐसे ये नोड एरिया से हैं और इनको अच्छे से ये चिपका लेगी, यानी अपने साथ अटैच कर लेगी। तो ये जुगाड़ आप कर सकते हैं। ये मॉर्निंग में ही आज ही किया है मैंने, ये रैकेट टूटा हुआ था फ्रेंड्स। और कल शाम को फ्रेंड्स मैं बाहर चली गई थी तो कल शाम को कोई न्यू वीडियो नहीं बना पाई। तो ये जुगाड़ मैंने मॉर्निंग में किया है और जो रैकेट वाला है, सॉरी जो डस्टबिन वाला है वो मैंने परसों किया था, वो उसका इस्तेमाल मैंने अपने गार्डन में बर्ड्स के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स ये जो टूटी हुई छलनी होती हैं, आटा वाली टूट जाती हैं कुछ ही दिनों में, इनको क्या करना है आपको ऐसे तीन छेद बना लिए हैं इनमें। तो ये जो टूटी हुई छलनी का आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स बता दूं ये वाली जो छलनी है इसका अपडेट भी मैं दूंगी, मैंने इनमें कौन सा पौधा लगाया था और आज कौन सा पौधा है। फ्रेंड्स ये जुगाड़ मैंने काफ़ी दिन पहले किया था, अगर किसी ने नहीं देखा है तो आप ऐसे देख के बना सकते हैं, ये जुगाड़ कर सकते हैं। मैंने तीन छेद करके तीनों में ऐसे रस्सियाँ पिरो के बांध ली हैं मजबूत वाली, और एक थैली बिछा के थैली में छेद करके ऐसे मिट्टी भर ली है। तो देखिए मैं मनी प्लांट इसमें लगा रही हूँ, आप कोई भी प्लांट लगा सकते हैं। और ये जो छलनी वाला है मैंने बिना पेंट बनाया था फ्रेंड्स, काफ़ी दिन पहले बनाया था, तो अभी आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ, क्या पता किसी ने ना देखा हो और किसी के ये आइडिया काम आ जाए। तो मैंने बीच में मनी प्लांट लगाया, बा-, बाहर चारों तरफ टर्टल, सॉरी ये पर्पल हर्ट लगाया है। तो देखिए यहाँ पे हैंग किया था और आज मेरे छत पे ये छलनी अभी भी मौजूद है। देखिए ये प्लांटर, और इसमें मैंने पर्पल हर्ट लगा दिया था। मनी प्लांट को निकाल के मैंने दूसरा ये पर्पल हर्ट ही लगा दिया था। तो इसको मैंने यहाँ धूप में हैंग किया हुआ है और छलनी थोड़ी सी जर गई है, लेकिन मेरा प्लांटर अभी भी मौजूद है। और देखिए कितना घना हो चुका है। ये पर्पल हर्ट वगैरह आप इसमें ऐसे लगा सकते हैं, तो ये जुगाड़ भी कर सकते हैं। और इसको मैंने यहाँ पे रख दिया है धूप में, क्योंकि ये धूप वाला प्लांट है। तो देखिए फ्रेंड्स धूप तो हमारे यहाँ तेज़ गिर रही है और वैसे तो मेरे को कटिंग लगानी थी बहुत सारे, आपके साथ भी एक बार शेयर की थी और भी शेयर करती, लेकिन अभी पता नहीं बारिश क्यों नहीं आई है। तो बारिश आएगी तभी हम कटिंग लगाएंगे। और ये सब जो है यहाँ पे जो भी रखा है सभी जुगाड़ से मैंने गार्डनिंग की है। और ये भी बीज से बना है, अपराजिता का इस गमले के अंदर है, तो इसमें भी फ्लावरिंग होती रहती है और ये भी अच्छे से बढ़ रही है। तो कोई भी वाइन वाला प्लांट के लिए आप ऐसे जुगाड़ कर सकते हैं। कोई तार पड़ा है, कोई ऐसे सरिया पड़ा है, उससे भी आप बना सकते हैं। ये मैंने रोड साइड से लिया था। और यहाँ पे भी देखिए फ्लावरिंग हो रही है। ये मोगरा का प्लांट है, इसमें हर ब्रांच पे छोटे छोटे बर्ड्स आए हुए हैं।
एक प्लांट मेरे पास नीचे है, अब नीचे वाला जो अपना छोटा सा गार्डन है वहाँ पे रखा है, उसमें भी फ्लावरिंग होती रहती है। और ये मोगरा यहाँ पे रखा हुआ है। देखिए ऐसे छोटे-छोटे बड़े-बड़े बैग का भी मैंने यूज किया है। अब आज का क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ फ्रेंड्स, जो मैंने छलनी का प्लांटर बनाया था उसमें मैंने नीचे क्या बिछाया था ताकि मिट्टी बाहर ना निकले, तो ये जो है मैंने आपके साथ शेयर किया है फ्रेंड्स। तो इसका कमेंट करके आप जवाब ज़रूर देना। सबसे पहले जो पाँच सात बंदे कमेंट करेंगे उनका कमेंट स्क्रीनशॉट के साथ नेक्स्ट वीडियो में नाम सहित शेयर किया जाएगा। और ये वाइन के लिए मैंने जुगाड़ किया था। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मेरे गार्डन के जो बर्ड्स थे वो तो उड़ गए हैं। एक तो गार्डन में घूम रहा था, ये उनकी माँ थी, बोल रही थी यहाँ पे आके और फिर उड़ गई। तो ये देखिए ये उसके बच्चे हैं, एक गार्डन में घूम रहा था, एक उड़ गया, वो थोड़ा बड़ा था और ये यहाँ पे घूम रहा था। तो मैंने इसको उठा के यहाँ घोंसले में रख दिया, तो ये बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया। तो फ्रेंड्स ऐसे आप भी जुगाड़ से गार्डनिंग कर सकते हैं और पक्षियों को बुला सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर भी कर सकते हैं।